नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Manish Rajput, स्वागत करता हूं आपका फिर से एक नई वीडियो में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आपने किसी बैंक से या फिर एनबीएफसी रजिस्टर्ड कंपनी से personal loan के लिए अप्लाई किया था और आपका personal loan एप्लीकेशन यहाँ पर बैंक के द्वारा या फिर एनबीएफसी रजिस्टर्ड कंपनी के द्वारा यहाँ से रिजेक्ट कर दिया गया है, यानी कि फेल्ड हो गया है आपका एप्लीकेशन फॉर्म, तो दोस्तों यहाँ पर उसका क्या कारण रहा होगा। ठीक है दोस्तों, तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं किस रीज़न की वजह से आपका personal loan reject कर दिया गया है। तो दोस्तों अगर आपने ये वीडियो कंप्लीट देख ली तो दोस्तों आपकी बहुत हेल्प होगी। जब भी आप personal loan के लिए अप्लाई करोगे तो इन चीज़ों को आपको बहुत ध्यान में रखना है कि किस कारणवश आपका personal loan reject किया जाता है। तो दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि अगर वीडियो को आपने लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पर पहली बार तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन को प्रेस कर दो, क्योंकि दोस्तों आपको हमारे चैनल पर बैंक से जुड़ी प्रॉब्लम और फाइनेंस के ऊपर वीडियोस मिलती रहती है। और दोस्तों साथ ही मुझे इंस्टाग्राम टेलीग्राम पर फॉलो कर लो, दोनों की लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, जल्दी से जाकर फॉलो कर लो। अब दोस्तों बिना किसी देरी के बढ़ते हैं वीडियो में मेन टॉपिक की ओर। तो दोस्तों यहाँ पर personal loan reject होने का सबसे मेन कारण और सबसे पहला कारण है खराब सिबिल स्कोर का होना, यानी कि क्रेडिट स्कोर आपका अगर गड़बड़ा गया है, यहाँ पर ख़राब हो गया है, तो दोस्तों आपको loan नहीं मिलता है, यही एक कारण होता है। अब दोस्तों सिबिल स्कोर की पूरी इसके बारे में बात कर लेते हैं। दोस्तों यहाँ पर अगर आपका सिबिल स्कोर 600 से नीचे है तो दोस्तों आपको बहुत दिक्कत होती है कि आपका personal loan यहाँ पर अप्रूव्ड हो जाए, क्योंकि दोस्तों सिबिल स्कोर एक ऐसी चीज़ है, सिबिल स्कोर के बिहाफ पर ही देखा जाता है कि आपका करेक्टर कैसा है। क्योंकि दोस्तों हम किसी व्यक्ति को जब भी हम देखते हैं तो हम उसका करेक्टर देखते हैं कि हाँ ये बंदा ऐसा है, ये है, वो है। तो दोस्तों ऐसे ही फाइनेंस और loan की दुनिया में आपका करेक्टर जो तय किया जाता है वो सिबिल स्कोर के हिसाब से ही तय किया जाता है। दोस्तों अगर आपका सिबिल स्कोर 700 से 900 के बीच में है तो दोस्तों आपको अच्छा खासा यहाँ पर जो है loan मिल जाता है और आपका loan भी रिजेक्ट नहीं किया जाता है। तो दोस्तों एक कारण तो ये था कि अगर आपका सिबिल स्कोर खराब है तो दोस्तों आपका यहाँ पर loan एप्लीकेशन रिजेक्ट हो जाएगा, चाहे फिर आप बैंक से लोगे या फिर एनबीएफसी रजिस्टर्ड कंपनी से लोगे। वैसे मैं ये नहीं कह रहा कि आपको नहीं मिलेगा loan, कुछ एप्लीकेशन हैं प्ले स्टोर पर जो आपको loan दे देते हैं, लेकिन वो बहुत हाई इंटरेस्ट रेट के साथ आपको loan प्रोवाइड कराते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर एक कारण तो ये था। दोस्तों दूसरा कारण ये है कि आपकी कम सैलरी होनी, यानी कि मान लीजिए आपकी इनकम जो मंथली इनकम है वो यहाँ पर बहुत कम है। तो दोस्तों यहाँ पर अगर आपकी एवरेज सैलरी मान लीजिए कि पचास हज़ार है तो दोस्तों आपकी पचास हज़ार सैलरी का फिफ्टी परसेंट ही आपकी ईएमआई के ऊपर डिपेंड करेगा कि इतनी ईएमआई बनाई जाएगी आपकी सैलरी पर। यानी आपकी सैलरी मान लीजिए पचास हज़ार है तो पच्चीस हज़ार तो उसमें से बैंक उसको नहीं मानता है, और पच्चीस हज़ार के बिहाफ पर ही आपकी यहाँ पर ईएमआई तय होगी, यानी कि आपकी जो मंथली ईएमआई बनेगी वो पच्चीस हज़ार के अंदर अंदर बनेगी अगर आपकी सैलरी पचास हज़ार है तो। दोस्तों इसी के हिसाब से आपका यहाँ पर loan तय किया जाता है, तभी आपको loan मिलता है। अब आप ज़्यादा loan लेना चाह रहे हो तो दोस्तों अगर आपकी सैलरी कम है तो भी आपका यहाँ पर loan एप्लीकेशन reject कर दिया जाता है, क्योंकि दोस्तों आपको मान लीजिए loan की नीड है यहाँ पर बीस तीस लाख रुपए की, लेकिन आपकी सैलरी कितनी पचास हज़ार, जिसमें से बैंक आपको कितनी मानता है पच्चीस हज़ार, फिफ्टी परसेंट मानता है और फिफ्टी परसेंट के हिसाब से ही ईएमआई तय की जाती है। लेकिन जब वो ईएमआई पच्चीस हज़ार की बनेगी तो सोचिए कि पच्चीस से तीस लाख का loan या आठ दस लाख का loan भी आप कब तक उसको उतारोगे। तो दोस्तों यहाँ पर टेन्योर की भी बात देखी जाती है, फिर इंटरेस्ट रेट भी बहुत लगता है, तो इसी हिसाब से वो रिजेक्ट कर दिया जाता है। तो दोस्तों ये भी एक मेन कारण है कि आपकी कम सैलरी होनी। अगर आपकी सैलरी ज़्यादा है तो आपको loan जल्दी अप्रूव्ड हो जाता है। अब दोस्तों एक कारण तो ये था। अब दोस्तों इसका एक कारण और है कि मान लीजिए आपकी सैलरी पचास हज़ार है, ठीक है, और पच्चीस हज़ार पे ईएमआई तय की जा रही है। अब क्या है कि आपने पहले से ही ऑलरेडी दो loan ले रखे हैं, यानी कि आपने एक कार loan ले रखा है, एक होम loan ले रखा है। अब तो आपको तीसरा loan भी चाहिए personal loan, तो बैंक उसको रिजेक्ट कर देता है। वो रिजेक्ट इसी वजह से करता है क्योंकि उनको पता है कि इसकी सैलरी पचास हज़ार है और इसके पच्चीस हज़ार रुपये जो है इसके अपने पर्सनल खर्चों में लग जाते हैं, पच्चीस हज़ार पे ही ईएमआई तय की जाती है। जब आपकी पच्चीस हज़ार पे ही ईएमआई तय की जाएगी तो दोस्तों आपका जब ऑलरेडी ही loan चल रहा है तो दोस्तों बैंक को पता है कि तीसरी ईएमआई कहाँ से दे देगा। तो दोस्तों इस केस में भी बैंक जो है यहाँ पर रिजेक्ट कर देता है। अब आप सोचोगे कि बैंक को कैसे पता है कि इसका ऑलरेडी loan चल रहा है, तो वही मैं आपको बता देता हूँ, क्रेडिट स्कोर, सिबिल स्कोर से आपकी सारी हिस्ट्री निकल जाती है कि आपने कितनी ईएमआई कब दी है, कितना loan लिया है पहले, ठीक है, सब कुछ डिटेल निकल जाएगी। अगर आपने कोई loan फॉल्ट भी किया है तो तब भी वो चीज़ वहाँ पर निकल जाएगी। तो दोस्तों उसकी वजह से भी आपका loan एप्लीकेशन reject हो सकता है, क्योंकि दोस्तों आप सोचोगे कि मैंने पास्ट में एक loan फॉल्ट किया था और अब मैं loan ले लेता हूं, तो दोस्तों बैंक इस चीज़ को भी देखता है। मैं ऐसा नहीं कह रहा हूं कि loan नहीं मिलेगा, तो दोस्तों एक कारण ये है कि ये रिजेक्ट हो सकता है इस कारण की वजह से भी। तो दोस्तों ये मेन कारण है। अब दोस्तों यहाँ पर एक कारण और निकल कर आता है। मान लीजिए दोस्तों आपने कोई loan ले रखा है, उसकी ईएमआई भी आपने बाउंस कर दी है, यानी कि उसकी रीपेमेंट करने में आपको बहुत टाइम लग रहा है, उसकी हर ईएमआई आप बाउंस कर देते हैं, तो इस चीज़ को भी बैंक नोट करता है, आपके क्रेडिट स्कोर से जो है आपकी सारी हिस्ट्री निकाल लेता है। वो देखता है कि यार इस बंदे से जो है जो उसने loan ले रखा है पहले से, जब उसकी ईएमआई नहीं दे पा रहा है ये, तो हम जो इसको नया loan देंगे तो ये कैसे देगा। तो दोस्तों इस केस में भी आपका loan एप्लीकेशन reject हो जाएगा, ये बात आपको ध्यान रख लेनी है, क्योंकि दोस्तों बैंक के पास आपकी सारी डिटेल रहती है सिबिल स्कोर की वजह से।
तो दोस्तों अगर आप सिबिल स्कोर जानना चाहते हो कि आपका सिबिल स्कोर कितना है तो उसके ऊपर मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखी है कि आप फ्री में कैसे चेक करें अपना सिबिल स्कोर। और personal loan भी आप किसी भी बैंक से अगर लेना चाहते हो तो मेरे चैनल पे आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी personal loan की, वहां जाकर आप देख सकते हो। और मेरे चैनल को विजिट कीजिए, वहां पर loan की वीडियो, अगर बैंक की वीडियो, आप कोई सी भी वीडियो प्रॉब्लम की अगर बैंकिंग प्रॉब्लम आ रही है कुछ तो वहाँ जाकर देख सकते हो। loan से रिलेटेड भी वीडियो हमारे चैनल पर मिलती है। तो दोस्तों यहाँ पर ये कारण होते हैं कि अगर आप personal loan ले रहे हो और आपके ये ये रीज़न है तो दोस्तों आपका loan एप्लीकेशन यहाँ पर रिजेक्ट हो सकता है। और दोस्तों एक बात और ध्यान रख लीजिए कि आप सोच रहे होंगे कि मुझे एक बैंक से यहाँ पर personal loan नहीं मिल रहा है तो मैं दूसरे बैंक के पास loan लेने चले जाऊंगा। दोस्तों ये गलती कभी नहीं करना, क्योंकि मान लीजिए आपने एक बैंक से अगर loan ले लिया है तो दोस्तों वो loan जब रिजेक्ट हुआ है उस उस बैंक से या एनबीएफसी रजिस्टर्ड कंपनी से जहां से भी आपने loan लिया है, तो वो आपके सिबिल स्कोर पर चढ़ चुका है, ठीक है, उसकी इंक्वायरी आपके सिबिल पर चढ़ गई है। और जब आप नए बैंक से loan लेने जाओगे तो वहां पर बैंक देखेगा कि इसे पहले वाले बैंक ने इसने loan अप्लाई किया था तो उस बैंक से इसे अप्रूवल क्यों नहीं मिला loan का अप्रूवल। तो दोस्तों उस केस में बैंक को डाउट होगा और वो आपका loan एप्लीकेशन reject कर देगा। तो ये गलती कभी मत करना कि आपको एक एप्लीकेशन या फिर एक एनबीएफसी रजिस्टर्ड कंपनी या बैंक के द्वारा प्राइवेट सरकारी बैंक से loan नहीं मिला तो आप दूसरे बैंक की तरफ चले जाओगे। ऐसा गलती कभी मत करना, आपको loan नहीं मिलेगा। अगर एक बैंक ने रिजेक्ट कर दिया तो वो आपके क्रेडिट स्कोर पे उसकी हिस्ट्री चढ़ जाएगी, उसका डाटा चढ़ जाएगा, उसकी इंक्वायरी चढ़ जाएगी, तो दूसरा बैंक भी उसको नोट देखेगा उसकी डिटेल और वहाँ पर आपका एप्लीकेशन यहाँ पर रिजेक्ट हो जाएगा। तो ये मेन कारण है सिबिल स्कोर, सैलरी कम होना, ठीक है, पहले से कोई loan चल रहा है या ईएमआई फॉल्ट कर दिया या loan फॉल्ट कर दिया है, तो इन केस में आपका यहाँ पर loan एप्लीकेशन reject हो जाता है। इसलिए दोस्तों अपना सिबिल स्कोर साफ रखिए, ठीक है, क्रेडिट स्कोर अपना अच्छा रखिए, क्योंकि इसमें सारी हिस्ट्री होती है, कितनी ईएमआई आपने टाइम पर दी है, कितना loan पहले आपने पे किया है या कोई loan चल तो नहीं रहा है, ये सब चीज़ चेक होती है। तो इसलिए सिबिल स्कोर का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, आपका क्रेडिट स्कोर क्लियर होनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि मेरी बताई गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पर पहली बार तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन को प्रेस कर दो। मिलते हैं आपसे एक नेक्स्ट वीडियो में नई अपडेट के साथ, जब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।